Hello everyone, welcome to Vision JRF। सबसे पहले तो आप सभी को प्यार भरा नमस्कार। क्या हालचाल सबके, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं कि सब लोग अच्छे होंगे और आपकी स्टडीज भी सबकी अच्छी चल रही होंगी। दोस्तों, जून का एग्जाम हो चुका है, रिजल्ट आने को है, लेकिन आप में से बहुत सारे लोग हैं जिनको दिसंबर वाला बैच है जो देना है। दिसंबर के लिए आपको तैयारी करनी है। अब तैयारी करनी है तो वो कहाँ से करें, क्या पढ़ें, क्या नहीं पढ़ें, क्या आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, ये सारे सवाल आपके मन में आ रहे होंगे। तो आज उन्हीं सब सवालों के जवाब है मैं आपको देने वाला हूं कि दिसंबर वाला बैच में आपको jrf करना है। अगर आपको नेट क्लियर करना है तो आपको इतिहास से कौन कौन सी पुस्तकें हैं जो आपको पढ़नी है, कौन कौन सी बुक्स हैं जो आपको पढ़नी है, बेस्ट बुक लिस्ट क्या है दोस्तों। तो मैं आपको एक एक बुक बताऊंगा, वो बुक आपको पढ़नी है और उसी बुक को पढ़ के बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनका jrf हुआ है। अगर आप भी उनको सिंसियरली पढ़ेंगे तो डेफिनेटली आपका jrf क्लियर होगा। गाइस, जिस तरह का पैटर्न है जो चेंज हो रहा है उसमें बहुत जरूरी हो गया है कि आपको मानक पुस्तकों का अध्ययन करना ही है। जो अच्छी बुक्स हैं उनको पढ़ के ही जाना पड़ेगा, गाइड बुक से आपका सिलेक्शन है वो नहीं होने वाला। तो इन बुक्स को आप अगर पढ़ लेंगे तो आपका सिलेक्शन है वो श्योर होगा। चलिए, तो आज हम डिस्कस करते हैं दोस्तों history की best book list for December 2023 exam कि आपको कौन कौन सी पुस्तकें हैं जो आपको पढ़नी है। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो ये मेरा एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन है। Net jrf with Shiv अपना Telegram चैनल है जहां से आप जुड़ सकते हैं फॉर the regular updates. इसके अलावा दोस्तों, अगर आपने jrf अड्डा ऐप को इंस्टॉल नहीं किया, jrf अड्डा ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि ये है आपके लिए one stop solution for the UGC NET SET assistant professor preparation. मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूं। अगर आप दिसंबर बैच के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए दोस्तों अर्ली बर्ड बैच है जो स्टार्ट हो चुका है दिसंबर के लिए। अब इस बैच में आपको paper 1 प्लस paper 2 है वो सिर्फ और सिर्फ कितने में मिल रहा है, 6999। साथ में दोस्तों आपको टेस्ट सीरीज में मिल रही है, ठीक है। तो ये इसलिए लेना चाहिए क्योंकि इसमें आपका जो history है वो कंप्लीट कोर्स होगा आपका, ठीक है, कंप्लीट कोर्स आपका करवाया जाएगा, ठीक है। 10 की 10 यूनिट्स होंगी। साथ में दोस्तों आपको नोट्स हैं वो दिए जा रहे हैं, ठीक है। आपके लाइव और रिकॉर्डेड क्लासेस रहेंगे, इसमें डाउट क्लियरिंग सेशंस रहेंगे, PYQs करवाए जाएंगे, टेस्ट सीरीज है वो आपको साथ में मिलने वाली है, ठीक है। आपकी रिकॉर्डेड प्लस लाइव क्लासेस दोनों आपको होंगी। तो सारी चीजें हैं जो आपको यहां से मिल जाएंगी, ठीक है। ये हमारी सपोर्ट टीम के नंबर है, कोई भी डाउट हो, कुछ भी पूछना हो तो यहां से आप बात कर सकते हैं, ठीक है। बैच को लेना कैसे है, सबसे पहले आप jrf अड्डा ऐप को ओपन कीजिए, फिर आपको early bird batch history paper 1 paper 2 पे जाना है, then आपको एनरोल now करना है, then आपको यहाँ से पेमेंट कर देना है, तो आपका पूरा का पूरा कंप्लीट प्रोसीजर हो जाएगा गाइस, ठीक है। ये आपके हमारे कोर्सेज के फीचर हैं, जैसे doubt support, uploaded updated content, hand written notes, bilingual classes, detail explanation notes, topic wise weekly test based PYQs हैं, detail solutions by teachers, bilingual classes, ये सब के सब आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। तो अगर आप भी अपना तैयारी अच्छे से करना चाहते हैं, दिसंबर में अपना jrf करना चाहते हैं, तो इस बैच कोर्स के साथ में आप जुड़ के अपनी तैयारी को कंटिन्यू कर सकते हैं।
अब दोस्तों बात करते हैं कि आपको बुक्स कौन कौन सी पढ़नी चाहिए history पेपर 2 में अगर आपको jrf करना है तो इतिहास की कौन कौन सी पुस्तकें हैं जिनका अध्ययन आपको करना बहुत जरूरी है, यानी मैंडेटरी है, ये करना ही पड़ेगा आपको। तो गाइस जैसा कि आप सबको पता है, मैंने पहले भी एक सेशन लिया है आपका जिसमें मैंने पूरा सिलेबस आपको बताया है। अगर आपने नहीं देखा तो सेशन देख लीजिए ना, नया अपडेटेड सिलेबस है जो आपको बताया। उसके अकॉर्डिंग आप पैटर्न देखेंगे तो आपका जो पैटर्न है पेपर 2 history का, पेपर 2 history का, इसमें आपको दोस्तों टोटल जो यूनिट है, यूनिट्स कितनी है आपकी, 10 यूनिट है, जहां से आपका सवाल पूछा जाता। अब ये 10 यूनिट है, इसमें आपके चार मोटे मोटे सेगमेंट है जिनको हम पढ़ते हैं। एक एंशिएंट history, एक आपका मिडिवल, एक आपका मॉडर्न है, एक आपका दोस्तों रिसर्च मेथोडोलॉजी हिस्टोरियोग्राफी वाला है, यानी इतिहास लेखन, हम अगर ब्रॉड टर्म में बात करें तो इतिहास लेखन। ये चार सेगमेंट है जिनकी बुक्स आपको पढ़नी है गाइस, ठीक है। अब एक एक करके पहले एंशिएंट की देखते हैं, मिडिवल की, मॉडर्न की और यूनिट 10 की, है ना, इनको हम देखते हैं। अगर मैं एंशिएंट की बात करूं दोस्तों तो यूनिट 1 2 3, यूनिट 1 2 एंड 3 आपका एंशिएंट में है, 4 5 एंड 6 है आपका मिडिवल में है, 7 8 एंड 9 आपका मॉडर्न है और एक आपकी यूनिट 10 है। तो इनके लिए आपको अलग अलग पुस्तकें हैं जो आपको पढ़नी है। तो सबसे पहले तो देखिए हम एंशिएंट इंडियन history की बुक्स देखते हैं कि एंशिएंट इंडियन history के लिए यानी कि प्राचीन भारत के लिए आपको क्या क्या पढ़ना है, प्राचीन भारत के लिए आपको क्या क्या पढ़ना है। तो प्राचीन भारत के लिए दोस्तों बहुत सारी बुक्स हैं, आपने बहुत सारे टीचर से बुक्स की लिस्ट सुनी होगी, आपने भी देखा होगा, पढ़ा होगा, बहुत सारी किताबें हैं जो मार्केट में हैं, आपके भी पास में होंगी। हमें क्या करना है दोस्तों, बहुत सारी नहीं पढ़ना है, एक किताब पढ़नी है, मैक्सिमम 2 किताबें, ठीक है। तो मैक्सिमम 2 या एक में ही आप करेंगे तो भी आपका सिलेक्शन हो जाएगा, लेकिन एक को बहुत अच्छे से पढ़ना है। तो मैं आपको ये 4 बुक बता रहा हूं, इन 4 में से एक आपको पढ़ना है। एक आपके लिए दोस्तों केसी श्रीवास्तव, ठीक है, एक उपेंद्र सिंह की बुक है जो रिसेंट में ट्रेंड में है आपकी, एक पप्पू सिंह प्रजापत की प्राचीन भारत की बुक आती है आपकी, एक सौरभ चौबे की बुक आती है गाइस। अब आप पूछें कि सर इन 4 में से बेस्ट कौन सी है, तो देखो अगर आपको नेट और jrf के लिए तैयारी करनी है तो अगर आप केसी श्रीवास्तव को अच्छे से पढ़ लें, अच्छे से पढ़ लें तो आपका आराम से मोस्ट ऑफ the topic इसमें कवर हो जाएंगे, बहुत सिंपल लैंग्वेज में दी गई है। अब दोस्तों उपेंद्र सिंह एवं पप्पू सिंह प्रजापत भी बहुत अच्छी किताब है, लेकिन इनकी लैंग्वेज थोड़ी सी टफ लगती है स्टूडेंट को, इसलिए लोग ज्यादा प्रेफर करते हैं कि केसी श्रीवास्तव को पढ़ा जाए, क्योंकि बहुत अच्छी, बहुत सिंपल लैंग्वेज में ये आपका दिया गया है गाइस।
ठीक है। पप्पू सिंह प्रजापत भी बहुत अच्छी किताब है, इसमें कंप्लीट सॉल्यूशन है आपका एंशिएंट history का और यहाँ से आप अच्छे से कवर भी कर सकते हो। सौरभ चौबे की बुक है, इसको भी आप पढ़ सकते हो। लेकिन अगर मेरे से पूछो कि सर आप अगर स्टूडेंट होते तो कौन सी बुक पढ़ते हैं, तो मैं डेफिनेटली दोस्तों केसी श्रीवास्तव है उसको प्रेफर करता है एंशिएंट history के लिए, ठीक है। और दूसरे नंबर पे जो मेरी चॉइस होती वो आपकी उपेंद्र सिंह होती, ठीक है। लेकिन ये आपके ऊपर है कि आपको कौन सा मतलब सहूलियत होती है पढ़ने में, ठीक है। तो आप पप्पू सिंह प्रजापत भी पढ़ सकते हैं, कोई भी पढ़ सकते हैं, लेकिन केसी श्रीवास्तव की लैंग्वेज अच्छी है तो केसी श्रीवास्तव आप प्राचीन भारत के लिए रेफर कर सकते हैं, देखो, ठीक है। तो एंशिएंट history के लिए इनमें से कोई भी एक book, only one, any one book, any one book है तो वो आपको पढ़नी है एंशिएंट history के लिए। अब मैं बात करता हूं दोस्तों मिडिवल history के लिए, यानी मध्यकालीन भारत के लिए आपको क्या पढ़ना है, मध्यकालीन भारत के लिए। तो मध्यकालीन भारत की बात करूं तो इसमें भी बहुत सारी बुक्स हैं, बहुत सारी चॉइसेस हैं जो आपके पास में होती हैं। एक हरीश चंद्र वर्मा की बुक आती है दोस्तों, पार्ट 1 एंड पार्ट 2, दो पार्ट होते हैं। एक सतीश चंद्रा की बुक आती है जिसमें पार्ट 1 एंड पार्ट 2, एक में आपका जो होता है दिल्ली सल्तनत वाला पोर्शन, दूसरे में आपका मुगल वाला पोर्शन होता है। जीएल मेहता है दोस्तों, ये तीन बुक आती हैं, part 1, 2 and 3, English medium के स्टूडेंट के लिए भी आती हैं, बहुत अच्छी। सौरभ चौबे की बुक आती है, एक ही पार्ट आता है इसमें। और एक पप्पू सिंह प्रजापत की बुक है, इसके दो पार्ट हैं आपके, है ना, पार्ट 1 एंड 2। अब दोस्तों यहां पे अगर आपको नेट का सिलेबस कवर करना है, सिंपल लैंग्वेज में करना है, तो ज्यादातर स्टूडेंट है वो जो प्रेफर करते हैं दोस्तों, जैसे आप एक बुक पढ़ना चाहते हैं तो सौरभ चौबे की बुक भी अच्छी आती है, इसको भी आप पढ़ सकते हैं। अदरवाइज दोस्तों सतीश चंद्रा की बुक को पढ़ सकते हैं, हरीश चंद्रा वर्मा भी पढ़ सकते हैं। इनमें से कोई एक बुक आप पढ़ लीजिए, एक बुक पढ़ लीजिए, उसमें से सारे के सारी चीजें हैं जो आपकी कवर हो जाएंगी मध्यकालीन भारत की। तो इनमें से कोई भी एक बुक आपको प्रेफर करनी है। अगर आपको ज्यादा पार्ट नहीं पढ़ने तो सौरभ चौबे का एक पार्ट में ही मोस्ट ऑफ the जो फैक्चुअल इंफॉर्मेशन है वो काफी ज्यादा आपको सौरभ चौबे में मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप एक चीज कर सकते हैं, आप हरीश चंद्र वर्मा या सतीश चंद्र वर्मा के साथ में ये आप सौरभ चौबे पढ़ सकते हैं। तो इसका कॉम्बिनेशन पढ़ सकते हैं, सतीश चंद्रा पढ़ लीजिए और साथ में आप सौरभ चौबे पढ़ लीजिए। ये दो बुक आप मध्यकालीन भारत के लिए पढ़ लिए, आपका आराम से नेट और jrf है वो बढ़िया से क्वालिफाई हो जाएगा यहाँ पे। उसके बाद में दोस्तों मैं बात करता हूं आपका मॉडर्न इंडियन history की, ठीक है। आधुनिक भारत में आपको क्या पढ़ना है, आधुनिक भारत की मैं बात करूं दोस्तों तो आपको देखो यहाँ पे भी बहुत सारी लिस्ट ऑफ बुक है मॉडर्न history की, तो बहुत सारे चॉइसेस आपके पास में है, ठीक है। जैसे स्पेक्ट्रम पब्लिकेशन की बुक आती है जो कि बहुत अच्छे नोट्स फॉर्म में दी गई है, बिपिन चंद्रा की आधुनिक भारत की बुक, शेखर बंदोपाध्याय एनालिटिकल फॉर्म में यहाँ पे बहुत अच्छा कंटेंट दिया गया है, सुमित सरकार है और सोनाली बंसल है। लेकिन मैं आपको बोलूंगा अगर मेरे से आप पूछें तो स्पेक्ट्रम के साथ में आप शेखर बंदोपाध्याय की बुक है उसको पढ़ लीजिए, इन दोनों का कॉम्बिनेशन आप कर लीजिए, स्पेक्ट्रम पढ़ लो और शेखर बंदोपाध्याय पढ़ लीजिए, आपका कंप्लीट सॉल्यूशन हो जाएगा मॉडर्न इंडियन history का।
ठीक है। तो ये आप कर सकते हैं अच्छे से। इसके अलावा दोस्तों एक सेगमेंट है आपका पोस्ट इंडिपेंडेंस history का, ठीक है, पोस्ट इंडिपेंडेंस history. इसके लिए दोस्तों बहुत ज्यादा आपको इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है। इसके जो टॉपिक्स है उनको आप कवर कर लीजिए। आप इनको बिपिन चंद्रा से भी कवर कर सकते हैं, तो बिपिन चंद्रा की जो बुक आती है उससे आप इनको क्या कर सकते हैं, कवर कर सकते हैं, टॉपिक वाइज आप कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों बात आती है आपकी यूनिट 10 की, हिस्टोरिकल रिसर्च मेथोडोलॉजी और आपकी हिस्टोरियोग्राफी वाली जो यूनिट है। इसमें कोई एक सिंगल सोर्स है वो अवेलेबल नहीं है, एक ऐसा कोई नहीं है कि भाई एक ही बुक में आपको सारी चीजें मिल जाएं। तो इसके लिए बहुत सारे स्कर्टेड सोर्सेस हैं। इसमें आप क्या कर सकते हैं, अपने नोट्स बना सकते हैं और उन नोट्स से आप अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। लेकिन फिर भी आपका स्कर्टेड मटेरियल आपको कहाँ कहाँ मिल सकता है। एक तो देखो अरिहंत की बुक आती है, उसमें आपके छोटे से नोट्स दिए गए हैं। दृष्टि की जो बुक आती है उसमें भी पीछे की साइड में कुछ आपके नोट्स वगैरह दिए हैं। इग्नू के नोट्स से आप मटेरियल ले सकते हो। एक पनोरमा की बुक आती है, चित्रा राव की छोटी सी बुक आती है रेड वाली, उसमें भी आपके क्वेश्चंस भी दिए हैं प्लस कंटेंट भी दिया गया है। एक दोस्तों एक नई है, अमित रायकवार सर हैं, उनकी बुक है, उन्होंने अभी निकाली है, पिछले 1-2 साल पहले निकाली थी उनकी बुक, तो उस बुक को भी आप कर सकते हैं, वो भी अच्छी बुक है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे भी आपको जो टॉपिक्स दिए गए हैं उनको बार बार उनको कवर करना है, पूरी बुक्स नहीं पढ़नी है, सेलेक्टिव स्टडी है जो आपको करनी है। मैंने सोर्सेज आपको बता दिए, इन सोर्सेज से आप यूनिट 10 है उसको कवर कर सकते हैं। अब सबसे लास्ट में एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों कि PYQs कहां से करें। देखो आपको PYQs हैं वो बहुत जरूरी है करना, ठीक है। लास्ट 10 ईयर के PYQs तो आपको करने ही करने चाहिए, 10 साल के। अब वो कहां से करने हैं दोस्तों, अगर आपको एक साथ पूरे पेपर चाहिए तो AGP publication की बुक आती है PYQs की, वहां से आप कर सकते हैं। एक दोस्तों यूथ कॉम्पिटिशन टाइम की जो बुक आती है वहां भी आपको एक साथ मिल जाएंगे। और अगर आपको बहुत सारे क्वेश्चन चाहिए जैसे PGT के, असिस्टेंट प्रोफेसर के, नेट के सारे क्वेश्चन एक साथ चाहिए तो पप्पू सिंह प्रजापत की MCQ की जो बुक आती है, MCQ की जो बुक आती है उसको आप रेफर कर सकते हैं, वहां से आप ये क्या कर सकते हैं, कवर कर सकते हैं, वहां से कंप्लीट कवर है जो आपका हो जाएगा गाइस, ठीक है। तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये कुछ बुक्स हैं जो आपको history के लिए रेफर करनी है। अगर इन बुक्स को आपने पढ़ लिया तो डेफिनेटली दोस्तों आपका हो जाएगा सिलेक्शन। अब इन बुक्स को पढ़ते टाइम आपको कुछ बातें हैं जो याद में रखनी है दोस्तों। देखो एक तो syllabus and previous year question आपके पहले एलिमेंट होने चाहिए। सबसे पहले हमें क्या करना है, सिलेबस एंड PYQs है उनको देखना है। एक लेस is more, मतलब जितने भी रिसोर्सेज मैंने बताए वो रेलेवेंट है, उनको एक को ही लेना है आपको, रेलेवेंट एंड लिमिटेड आपके सोर्सेस होना चाहिए। एक देखो अगर आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग नहीं है और अभी आपने शुरू ही किया है तो मैं आपको एडवाइस करूंगा कि ओल्ड एंड वाली और न्यू वाली NCERT, new वाली आप NCERT है उनको एक बार देख लीजिए।
बेस बुक रखना है, जितनी भी बुक बताई हर पार्ट के लिए एक बुक तो कम से कम आपको पढ़नी ही पढ़नी है दोस्तों। और एक बार आपने डिसाइड कर लिया, एक बार कर लिया कि भाई हमें ये पढ़ना है, अब दोस्तों अब उसको आपको बार बार रिवाइज करना है, बस एक ही चीज को बार बार आपको क्या करना है, रिवाइज करते जाना है। तो ये स्ट्रेटेजी है जो आपको अपनानी है बुक्स को पढ़ते टाइम पे, ठीक है। तो ये है दोस्तों, ये चीज आपको करनी है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप मेरे साथ में तैयारी करना चाहते हैं और आप क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं, पेपर 2 history को कंप्लीट कवर करना चाहते हैं, तो आपका दोस्तों जो बैच है वो स्टार्ट हो चुका है jrf अड्डा ऐप पर, ठीक है। jrf अड्डा जो ऐप है वहां पे आपको कंप्लीट कोर्स मिल जाएगा, जहां पे मैं ऑल 10 यूनिट्स हैं जो आपको कवर करवा रहा हूं, ठीक है। ऑल 10 यूनिट्स हैं जो आपको कवर होगी। साथ में दोस्तों आपको नोट्स भी मिलेंगे, साथ में आपको जो टेस्ट सीरीज है वो भी आपको मिलेगी। तो ये सारी चीजें हैं जो आपको यहां से क्या है मिल जाएंगी। नोट्स भी मिलेंगे, ठीक है, ठीक है, टेस्ट सीरीज भी मिलेगी। ये सारी की सारी चीजें हैं जो आपको इस कोर्स में मिल जाएंगी, सिंगल कोर्स में गाइस, ठीक है। तो आप इस कोर्स के साथ में तैयारी कर सकते हैं। अगर आप बुक्स नहीं पढ़ी जा रही हैं, लग रहा है कि क्लासेस से आपको करना है, तो यहाँ से आपको कर सकते हैं। वन स्टॉप सोल्यूशन है आपका history पेपर 2 का, तो इस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी डाउट हो, कुछ भी पूछना हो तो हमारी सपोर्ट टीम को आप कॉल कर लीजिएगा, ठीक है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पे आपको रेगुलर बेसिस पे ऐसे ही क्वालिटी कंटेंट है जो आपको मिलता रहेगा, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलेंगे और history का जो कंटेंट है वो भी मिलेगा, ठीक है जी। Thank you so much everyone, bye bye, take care, फिर मिलेंगे नेक्स्ट सेशन।